हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप एंड ये है फाइनली 8.9 अपडेट Crdroid की ओर से और सितंबर के सिक्योरिटी पैच लेवल के साथ में हमें लेटेस्ट अपडेट देखने को मिल जाता है। तो डिस्कस करते हैं इसकी smoothness, optimization, stability and gaming performance के बारे में। बट उससे पहले प्लीज अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब जरूर से करना और वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक जरूर से कर सकते हो। बाकी पिक्सल एक्सपीरियंस के ऑफिशियल एंड्रॉइड 13 अपडेट के ऊपर वीडियो आ चुकी है, अगर आप इंटरेस्टेड हो आई बटन में लिंक देता हूं, वहां पे जाके चेकआउट कर सकते हो इस वीडियो के बाद में। सबसे पहले बात करेंगे अबाउट फोन पेज की। तो Crdroid का टिपिकल लोगो है, एंड्रॉइड वर्जन स्टिल 12.1 आपको मिलता है और जो Crdroid वर्जन है वो 8.9 हो चुका है। सितंबर का सिक्योरिटी पैच लेवल है, सिग्मा कर्नल वर्जन 1.0 मिल जाता है और ये जो अपडेट है ये सितंबर 13 से आपको अपडेटेड मिल जाता है, जो कर्नल वर्जन है बेसिकली। सबसे पहले डिवाइस आपका सर्टिफाइड है, उसके बाद वाइड वन एल वन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। गूगल फोटोज के अंदर स्पूफिंग आपको मिल जाती है, 90 एफ पी एस का ऑप्शन आपको मिलता है और जो गीक बेंच 5 के स्कोर्स हैं वो आप चेकआउट कर सकते हो। और इधर आपको वाइल्ड लाइफ टेस्ट के अंदर स्कोर्स देखने को मिलते हैं। सबको रन करने के लिए मैंने सीपीयू थ्रॉटलिंग जो आपको यहाँ पर मिलता है ना थर्मल प्रोफाइल्स, उनको टेस्ट कर रखा है, यानी कि उनको इनेबल कर रखा है। इनिशियली जब आप यहाँ पर फोन को चार्ज पे लगाओगे तो स्पीड आपको कुछ ये मिलेगी और आफ्टर सम टाइम जब मैंने इसको चेक किया तो 39 डिग्री के आसपास टेम्परेचर था एंड जो मैक्सिमम स्पीड जा रही थी वो थी 4000 मिली एम्पियर के आसपास। तो चार्जिंग के टाइम में कोई मेजर हीटिंग इश्यूज मैंने तो एटलीस्ट यहाँ पर फेस नहीं किया। एंड अगर हम बात करते हैं सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ की तो 70% तक आपका सीपीयू थ्रॉटल होता है, 2,22,000 के आसपास मैक्सिमम जीआईपीएस आपको मिलेंगे, एवरेज है 1,61,000 के आसपास। और रही बात यहाँ पर जो है बैटरी कंजप्शन की, वो आपको मैं चेक करवा देता हूँ। सो यहाँ पे आप देखोगे एक्टिव ड्रेन ऑलमोस्ट 15% पर आवर के आसपास है और ये आप मान सकते हो थोड़ा हैवी यूज किया है और थोड़ा यहाँ पर नॉर्मली यूज किया है बीच बीच में। तो यहाँ पे आइडल ड्रेन 0.32% पर आवर के आसपास है, डीप स्लीप काफी अच्छे से यहाँ पर वर्किंग है। और रही बात यहाँ पर जो है, अगर आपको मैं दिखाऊं बिल्कुल नॉर्मल यूसेज के ऊपर, तो ये मेरे को यहाँ पर ऑलमोस्ट 11% पर आवर के आसपास एक्टिव ड्रेन मिला और आइडल ड्रेन 0.30% पर आवर के आसपास है। सो डिपेंड करता है आप ROM को कैसे यूज करोगे। Battery backup as far as I used this ROM, मेरे को काफी ज्यादा अच्छा यहाँ पर बैटरी बैकअप मिला। और ROM के अंदर जो स्टॉक कैमरा है वो आपको यहाँ पर जो है ये वाला कैमरा मिलता है, जो कि आपको पता है एन एक्स कैमरा है। और सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर बग मिलता है स्लो मोशन वीडियोस का, एक्सेप्ट दिस आपको यहाँ पर कोई भी और इश्यूज नहीं आने वाले। बाकी आप जी कैम वगैरह ट्राई कर सकते हो स्लो मोशन वीडियोस के लिए, बट फिलहाल ये जो कैमरा है ये आपको by default as it is वैसे ही वैसा देखने को मिलेगा। एक इशू इस ROM के अंदर ये है कि ये जो ROM है ये वेनिला बिल्ड के साथ आती है एंड जी एप्स आपको सेपरेटली इंस्टॉल करने पड़ते हैं। जी एप्स का लिंक वैसे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं देता हूँ, वो आप इंस्टॉल कर सकते हो। बट इसके अंदर इशू क्या है, अगर आप यहाँ पर डायलर के अंदर देखोगे तो वैसे डायलर आपको ए ओ एस पी वाला मिल जाता है, बट जो कॉन्टैक्ट है ना वो यहाँ पे तो आपको शो होते हैं। अगर आप कॉन्टैक्ट्स ऐप के अंदर जाते हो गूगल के, तो यहाँ पर आपको कोई भी अकाउंट वगैरह शो नहीं करता।
सो, यहाँ पे ना वैसे लॉगिन मैंने कर रखा है गूगल आईडी को यहाँ पर जीमेल अकाउंट को, बट ये शो नहीं कर रहा। और सेम चीज़ अगर आप व्हाट्सएप के अंदर देखोगे तो यहाँ पर रिफ्रेश करने के बाद में भी आपको कॉन्टैक्ट शो नहीं होते। तो अगर आपको इसका फिक्स पता हो तो कमेंट्स में बता सकते हो, जिससे दूसरों की हेल्प हो सकती है। एंड मे भी मैं भी नेक्स्ट वीडियो के अंदर यहाँ पर इसको कवर कर सकता हूँ, बट फिलहाल मेरे को कोई भी यहाँ पर ऐसा जो है फिक्स देखने को नहीं मिला। अब स्मूथनेस के ऊपर आए, first of all quick setting panel के अंदर कोई लैग आपको नहीं मिलता एंड ये काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड आपको मिल जाता है। ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की स्पीड अगर हम चेकआउट करें तो यहाँ पे कुछ ऐसी स्पीड आपको मिल जाएगी। यहाँ पर भी जो स्मूथनेस है वो काफी अच्छी आपको मिलती है। इवन जो रैम मैनेजमेंट वगैरह है उसका भी आपको एक आइडिया लग जाएगा इससे। सो आप चेकआउट कर सकते हो, कुछ ऐसे आपको यहाँ पर जो है ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिल जाती है। वैसे ये ROM या फिर ये जो अपडेट है ये मैं बोलना चाहूंगा स्टेबिलिटी के मामले में काफी अच्छा है। लेफ्ट साइड में वैसे गूगल कार्ड्स नहीं मिलता बिकॉज जो स्टॉक लॉन्चर है वो Crdroid का लॉन्चर है और Crdroid के जो लॉन्चर है ना इसके अंदर जो ऑलमोस्ट फीचर्स हैं वो सब के सब आपको सेम प्रीवियस 8.7, 8.8 वाले ही देखने को मिलते हैं। और अगर आप सेटिंग्स के अंदर आ जाते हो तो सेटिंग्स के अंदर भी कोई नया चेंज आपको नहीं मिलेगा सोर्स साइड से भी। तो यहाँ पर जो है नए चेंजेस आपको नहीं मिलते बिकॉज android12l है ना वो अभी एंड ऑफ लाइफ होने वाला है। तो यहाँ पर माइनर से चेंजेस मिलेंगे और थोड़ी स्टेबिलिटी आपको फील हो सकती है इस अपडेट के अंदर। अब मैं बात करना चाहूंगा 90 FPS BGMI की। तो BGMI आप काफी अच्छे से 90 FPS के ऊपर प्ले कर सकते हो, बट क्या ये जो ROM है वो आपको बेस्ट Gaming ROM मिलती है या फिर ये जो अपडेट है वो बेस्ट गेमिंग आपको प्रोवाइड कर सकता है? तो डेफिनेटली नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पर अगर आपका डिवाइस थोड़ा हीट कर जाता है। अब मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में जो है थोड़ा इंटेंस गेमिंग करने की कोशिश कर रहा था, यानी कि जो है जितना ज़्यादा हम फ़ोन को पुश कर सकते हैं मैं कोशिश कर रहा था, तो FPS होते हैं ड्रॉप। अगर आप पूछना चाहते हो यहाँ पर 70 के आसपास भी समटाइम्स FPS आ जाता है, बट अगर आपका डिवाइस थोड़ा ज़्यादा गर्म हो जाता है ना, लाइक 47 के आसपास मेरे को स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में मैक्सिमम टेम्परेचर देखने को मिला। अब 47 के आसपास जब आपका डिवाइस हीट करेगा तो आपको टच के रिगार्डिंग इश्यूज आने वाले हैं। आपका जो टच रिस्पॉन्स है वो उतना अच्छे से काम नहीं करता एंड समटाइम्स तो यहाँ पर डिवाइस स्टक हो जाता है टच के कारण। यहाँ पर आपको जो है कोई भी टच के रिगार्डिंग इश्यूज आ सकते हैं अगर आपका बेसिकली जो डिवाइस है वो हीट करेगा, मेरे कहने का ये मतलब है। तो यहाँ पर थोड़े इश्यूज आएंगे अगर आप लॉन्ग टर्म तक गेमिंग करना चाहते हो, बट फिलहाल ये अपडेट कैजुअल गेमिंग के लिए बेटर आपको मिल जाता है। अगर आपको जस्ट नॉर्मल फॉर फन यहाँ पर गेमिंग करनी है तो ये अपडेट आपको निराश नहीं करेगा इवन 90 FPS के अंदर भी। बट अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं करते तो थोड़ा सा आप 1 और 2 डिग्री लेस मान सकते हो, आपका टेम्परेचर उतना ही जाएगा। बट जो अपडेट है वो प्योरली मैं गेमर्स के लिए नहीं बोल सकता, बट हाँ ये जो अपडेट है वो काफ़ी स्टेबल हो चुका है, स्मूथ हो चुका है एंड फीचर्स तो आपको पता ही है काफ़ी अच्छे मिलते हैं। इवन जो बैटरी बैकअप है ना वो भी मेरे को काफ़ी इंप्रेसिव लगा। नॉर्मल यूसेज में जो ROM है वो काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करती है एंड कोई मेरे को नॉर्मल यूसेज में इसके अंदर मेजर हीटिंग इश्यूज वगैरह नहीं मिले। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करके जाना, सब्सक्राइब करना और मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।